हेलो बच्चों यह आखी क्लास सेकंड की क्लास है हिंदी व्याक्रण की इसमें हम पीए गू का जो लेवर से वो श्टार्ट कर रहे हैं पीए गू का पहला चेक्टर जो है अध्याय तीन वो है शब और बाद की इसमें हम आपको बताएंगे कि सब्द और वाकिव कैसे भश्टे हैं जजा कि हमने पहले वीडियो में आपको बताया था कि वर्ण से शब्द बनते हैं और वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं और शब्दों के मेल से वाकिव बनते हैं तो इस शेप्टर में हम सब्दों सब्द बनाना और वाकी बनाना समझेगे यहां पर है सबसे पहले शब्द वर्णों यानि अक्षरों वर्णों अक्षर भी पहते हैं जो काखा काखा यह होता है हमारा क्या होता है अक्षर होता है और इसे हम जो इसके प्रम को कहते हैं उसे हम वर्ण माला कहते हैं तो वर्णों को जोड़ कर शब्दों का निवार होता है जब हम का, ठा, गा, इन सब्दों को आपस में जोड़ेंगे तो हमारा इन वर्णों को हम आपस में जोड़ेंगे ये को हमारा क्या बनेगा? शब्द बतेगा. प्रतेश सद्दता अपना कोई एक अर्थ होता है. जैसे हमने यहाँ पर आपको जोड के बनाया बताया है कि यह जो हमें वर्ण है हमारे. यह सब अलग-अलग है. इनको हमें एक में कैसे जोड़ना है? सबसे पहले हमें शा लिखा रहें, पर हा लिखा रहें, फिद्द अर इनको इसके 20 यह प्लस कचे में जब खटा रहेंगे और एक साथ जोड़के लिखेंगे, तो हमारा इक कौन सा शब्द बनेगा? शहेद. शहर एक सार्थक सब्द है, क्योंकि इसका अपना एक अर्थ है. इसी तरह हमने लिखा है, शा प्लस खा प्लस रा. यह भी हमारा क्या है? एक सार्थक सब्द है, इससे हमेरा कौन सा नया शब्द बना? शहर. पहले हमने शहर बना है, फिर हमने शहर बना है. अब आते हैं हम, हम नाम, नाम में आथि माक्रा, एक हमारा, पक्लस अमंगहिक, भी सकून का हैएगगा, छो receivers यह हमारे रयल हैं क्या रवारियना है, जब इनी वर्डों को हम आपस में जोड़ देती हैं, तो हम एक नय शब्ध का निबान होता दोएए över box क्या सीखेंगे सब्ड़ बनाना सीथ है कि सब्ड़ कैसे बनते हैं वर्णों को जोड कर हम सब्ड़ कता निभान करते हैं अभ हमें दो से अधित अक्षनों के जोड़ से श़ड़ बनते हैं ये सार्थक सब्ड celebrates केलाते हैं अब आता है जैसे कमल, खर्गोज, गेला, गाय, फेर, आदि ये हमारे सभी क्या है सार्थक शब्दें जब हम आपस की अर्ष्णों को जोड़ते हैं, शब्द बनते हैं और विसार्थक शब्द करलाते हैं जैसे फिर हम हम मनाते हैं वाक्य वाक्य कैसे बनते हैं अब हम आते हैं दो यदों से अधी शब्दों की योग से वाक्य बनता है जब हम पहले हमें अक्षरों से वर्ड सब्द बनाना सीखा वर्डों से शब्द बनाना सीखा अब शब्दों को जब आपस में बिलाते हैं प्रमपदुरूप में लिखते हैं, एक्लाइम में लिखते हैं तो हमारा क्या बनता है? वाट बनता है जैसे विम्ला चित्र बनाती है अब इसमें ए, दो, तीन, चार हमने इसमें शब्दों को जोड़ के निखाए तो ये हमारा वाट के बनाए गाय दूद देती है, आम मीठा है तो ये हमारे क्या है? वाट के सबसे पहले याद रुखिएगा वर्णों को जोड़ कर शब्दों का निखाण होता है वर्णों को जोड़ कर शब्दों का निखाण होता है इसमें दो या दो से अधिक अच्छों को जोड़ से सद्ध बनाया जाते हैं और दो या उसे अधिक शत्र को योग से या जोड़ कर हम वाकित बनाते हैं सद्ध चत्धा वाकित क्या होते हैं? सार्थक होते हैं ये हमारे सार्थक सद्ध हैं इनका अपना कोई- рук sellers अर्फ ऐसी झार दिखें आपकी जैसे एकसरसाजहर्स सबस्सें बनते हैं सबस्सें बनते हैं वर्णों से, किस्सें बनते हैं वर्णों से और वाग के बनते हैं सब्दों से सार्थक्षद्य मेज या गलग, गलग हुमारा क्या हुआ, गलग हुआ, इसका कोई अर्थ नहीं है, इसलिए ये निरण्थक्षद्य है, सार्थक्षद्य क्या है, मेज, मेज हमारा सार्थक्षद्य इसका अपना एक अर्थ है, तो यह हमारा जो चेप्टर का बच्चों पूरा हुआ और इस चेप्टर को ध्यान से पढ़ना, समझना और फिर बाद में इसकी एक्सरसाइज अपने आप सॉल्व करने की गोसिस करना उसके बाद में जो उन सॉल्व एक्सरसाइज आपको बेज़ेगे उसे मैच करके फिर आप अपना काम पूरा करना हुआ ने लिवाद